Hibiscus यानी गुड़हल प्लांट में फूल नहीं खिल रहे हैं, पत्तियां पीला पड़ रहे हैं और इस गर्मी में Hibiscus प्लांट एकदम सूखते जा रहे हैं। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी दूंगी, बहुत ही आसान तरीके से आपको सलूशन मिल जाएगा Hibiscus प्लांट को दोबारा फूलों से भराने के लिए और Hibiscus प्लांट को एकदम नए नए ग्रोथ लेके पत्ते से भराने के लिए। गर्मी के कारण में Hibiscus का प्लांट एकदम सूख गए हैं। आप ओपन एरिया में इस गर्मी में Hibiscus प्लांट को आप रखे हो मेरे तरह, तो आपका Hibiscus प्लांट में गर्मी का असर होना ही होना है। तो इस तरीके से कुछ घरेलू सलूशन हम बताएंगे इस वीडियो में, जो आपको कर लेना है। और आपका Hibiscus प्लांट में जैसे बरसात शुरू हो रहे हैं, बरसात का पानी जैसे गिरना शुरू हो जाएगा, Hibiscus प्लांट, gudhal प्लांट आपका पत्ते में फूलों से कलियों से भर जाएगा। आने वाला बरसात का टाइम पे Hibiscus प्लांट को आपको अच्छा से बारिश का पानी देना है। इसी से ही आप देख पाएंगे आपका Hibiscus का प्लांट ग्रोथ में, फूलों में, कलियां में भर गए एकदम नेचुरल तरीके से। बरसात का टाइम पे Hibiscus यानी gudhal प्लांट को ना आपको शेडी एरिया पे रखना है, ना इसमें कोई कवर आपको देना है, बिल्कुल ओपन एरिया पे रखना है। बरसात का जो मौसम है पूरा फायदा लेने के लिए Hibiscus प्लांट को जैसे ओपन एरिया में रखना है, साथ ही साथ में आपको चेक करना है कि आपका gudhal प्लांट का मिट्टी किस तरीके से है। मिट्टी एकदम वेल ड्रेन होना चाहिए, नहीं तो ज़्यादा बारिश का पानी के कारण में प्लांट में लग जाएगा फंगस। इस तरीके से देखिए गर्मी के कारण में आपका प्लांट इस तरह हो गए हैं, पत्तियां इस तरह हो गए हैं, पर कोई प्रॉब्लम नहीं है फ्रेंड्स। कुछ ही दिनों में जैसे बरसात शुरू हो जाएगा प्लांट अपने आप ही रिवाइव कर जाएगा। इसके लिए आपको कोई मेडिसिन इस्तेमाल करने का ज़रूरत ही नहीं है। तो इस प्लांट का आपका सॉइल एक बार चेक कराती हूँ। देखिए सॉइल देखिए कितना कीचड़ वाली आपको लग रहे हैं, इसमें काफ़ी पानी यानी नमी है। तो जब आपका Hibiscus gudhal का प्लांट का सॉइल इस तरीके से है तो आपको इस टाइम ना प्लांट में कोई पानी देना है, ना कोई फर्टिलाइज़र भी प्लांट में इस्तेमाल करना है। इस प्लांट का साइड में देखिए और एक प्लांट, ये Hibiscus का प्लांट ही है। देखिए इसका मिट्टी आपको चेक कराती हूँ। मिट्टी पे देखिए हल्का सा नमी मैंने रख दिया है, मेंटेन किया है। तो इस कंडीशन में ही आपको Hibiscus प्लांट को अच्छा से गुड़ाई भी कर लेना है। फर्टिलाइज़र जब आप देंगे इस तरह मिट्टी का कंडीशन होना चाहिए, और जब आप पानी देंगे, पानी देने के टाइम भी मिट्टी इतना ही होना चाहिए, यानी मिट्टी आपको ड्राई करके भी पानी नहीं देना है। तो ये कुछ पॉइंट आप ध्यान पे रखेंगे तो आपका Hibiscus प्लांट बहुत ही अच्छा से ग्रोथ पे आ जाएगा और इसमें कोई स्ट्रेस नहीं आएगा।
मिलीबग का बात करूँ यानी पेस्ट अटैक का बात करूँ तो बरसात का टाइम पे प्लांट में कोई मिलीबग लगता नहीं है। तो बरसात यानी rainy season hibiscus plant के लिए बहुत ही बढ़िया एक टाइम है। तो दो मंथ Hibiscus प्लांट में आपको ना कोई इंसेक्टिसाइड का स्प्रे करना है, ना कोई पेस्टिसाइड का भी स्प्रे करना है। सिर्फ प्लांट को हमको फंगस से बचाना है, जो आज का वीडियो में इसका सोल्यूशन, homemade सोल्यूशन आपको मिल जाएगा। सिर्फ Hibiscus प्लांट को आपको अच्छा से धूप में रखना है, बारिश का पानी देना है और मिट्टी वेल ड्रेन बना के रखना है। और जब भी आप देखेंगे Hibiscus प्लांट का मिट्टी सूख गए हैं, हल्का सा नमी भी है, तो उस टाइम आपको Hibiscus प्लांट को अच्छा से गुड़ाई करते रहना है। गुड़ाई करने से बरसात के टाइम में भी Hibiscus प्लांट का सॉइल अच्छा से सूख जाएगा, मिट्टी एयरी बना रखेगा और प्लांट अच्छा से फर्टिलाइज़र भी ले पाएगा और प्लांट अच्छा से ऑक्सीजन भी ले पाएगा और gudhal plant का ग्रोथ भी बहुत ही बढ़िया शुरू हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं आज का वीडियो में कौन सा आसान तरीके से आपको Hibiscus gudhal plant को केयर करना है। बरसात के टाइम पे खास करके आपको कर लेना है इस तरीके से केयर। सबसे आसान तरीके से gudhal plant को केयर करने के लिए मैं बात करूंगी हल्दी पाउडर का। एकदम homemade है, नेचुरल है। पूरा बरसात में इसका इस्तेमाल gudhal plant में आपको करना ही करना है। हल्दी पाउडर का इस्तेमाल आपको हर 15 डेज में कर लेना है। तो पहला प्रोसेस इस तरीके से मिट्टी पे आपको छिड़क देना है और उसके बाद जो लिक्विड फर्टिलाइज़र हम प्लांट में देते रहेंगे उसके साथ भी मिला के आपको इस्तेमाल करना है। साथ में आपको देखिए इस्तेमाल करना है इस तरह चाय का पत्ती यानी टी लीव्स। मैंने इस्तेमाल कर रही हूँ फ्रेश टी लीव्स, इस तरीके से मैं स्प्रिंकल कर रही हूँ। चाय का पत्ती को भी आप लिक्विड बना के प्लांट में दे सकते हो। तो दो तरीके से आप चाय का पत्ती को इस्तेमाल कर सकते हो। 10 से 12 इंच गमले में आपका प्लांट लगा हुआ है तो एक टीस्पून आपको चाय का पत्ती इस तरह स्प्रिंकल कर देना है। हर 15 डेज का बात कर रही हूँ फ्रेंड्स, हर 15 डेज बाद बाद आपको आज का जो तीन तीन चीज़ शेयर कर रही हूँ, हर 15 डेज बाद बाद प्लांट में इस्तेमाल करना है। और सबसे लास्ट में देखिए प्लांट को फूलों से कलियों से भराने के लिए सबसे आसान चीज़ और जो हर घर पे ये पाया जाता है बनाना पील, यानी जो बनाना पील यानी वेस्ट मटेरियल हमारा घर पे रहता ही है, इससे हम बना लिया है। देखिए इस तरह लिक्विड फर्टिलाइज़र। आपको करना क्या है, बनाना पील को यानी केले के छिलके को एक से दो दिन के लिए पानी में भिगो के रख देना है तो आपको फर्टिलाइज़र मिल जाएगा। इसके साथ मैंने मिलाई थोड़ा सा हल्दी का पाउडर और एक्स्ट्रा पानी। एक्स्ट्रा पानी आपको कितना मिलाना है, जितना पार्ट आप बनाना लिक्विड फर्टिलाइज़र लेंगे उसका डबल गुना आपको मिला देना है प्लेन वाटर। तो ये तीनों चीज़ का आपको इस्तेमाल करना है फ्रेंड्स। चाय पत्ती से प्लांट में न्यू न्यू ग्रोथ आना शुरू हो जाएगा, क्योंकि चाय पत्ती में है नाइट्रोजन और टी लीव्स यानी चाय का पत्ती का इस्तेमाल Hibiscus प्लांट में आपको करना ही करना है। मिट्टी को एसिडिक बना के रखेगा ये टी लीव्स। और गुड़हल प्लांट का सॉइल एसिडिक ना हो जाए तो उसके कारण में ना प्लांट में कलियां बनेगा, ना फूल खिलेगा, ना प्लांट में अच्छा ग्रोथ और प्लांट हेल्दी भी नहीं बना रहेगा। और हल्दी का पाउडर फंगिसाइड का काम करेगा, बरसात के टाइम पे प्लांट को चींटियों से बचा के रखेगा। और केले का छिलका यानी बनाना पील पोटेशियम यानी हाई पोटेशियम इसमें है, तो इसके कारण में प्लांट में आएगा भर के फूल और कलियां। साथ में प्लांट को अंदर से भी ये बूस्ट करते रहेगा, प्लांट को अंदर से मजबूत बनाते जाएगा। तो इस तरह बहुत ही इजी तरीके से आज का वीडियो में आपके साथ शेयर किया है कि गुड़हल प्लांट को किस तरीके से आपको फूलों से, कलियों से भराना है, पत्तों से भराना है। तो बरसात का टाइम बहुत बढ़िया एक मौसम है। ये तीन चीज़ के अलावा और कुछ भी ना करेंगे तभी आप देख पाएंगे आपका प्लांट बहुत ही बढ़िया तरीके से flowering पे आ गए हैं। और बीच-बीच में मैं जो जो लिक्विड फर्टिलाइज़र देते रहूँगी आपके साथ ज़रूर शेयर करते रहूँगी, उसको भी आपको फॉलो कर लेना है। और इस टाइम गुड़हल प्लांट को आप रिपोर्टिंग करना चाहते हो तो कर लीजिए। बरसात के टाइम पे आप कटिंग लगाना चाहते हो तो वो भी कर सकते हो। प्लांट बहुत ही झाड़ीनामा हो गए हैं, उसको शेप देने का ज़रूरत है तो इस काम भी आप कर सकते हो। तो आज का वीडियो आपको अच्छा लगे वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करा करिए। मेरे साथ जुड़ने के लिए चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लीजिए। तो फ्रेंड्स आज का वीडियो यहाँ पे एंड करती हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। तब तक के लिए thank you friends, thanks for watching, happy gardening.